दोस्तों, आप आज जानेंगे Credit Card का जो पार्ट पेमेंट होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो Credit Card का जो बिल बनने से 100, 200, 500, 2000, 4000 ऐसे करके पेमेंट कर देते हैं और कुछ लोग Full Payment कर देते हैं। आज आपको जानने को मिलेगा कि पार्ट पेमेंट बिल जनरेट होने से पहले करने से क्या बेनिफिट है, बिल बनने के बाद कैसे आप पेमेंट कर सकते हो। मेरा एक्सपीरियंस, मेरा रिव्यू आप तक पहुंचाएंगे, शेयर करेंगे और आपको जानने को मिलेगा Credit Card का बिल पेमेंट करने का सही टाइम क्या है और मैं कैसे करता हूं। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि video को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। सो यहाँ पे पहले आप समझिएगा इस बात को, Credit Card का बिल जनरेट होने, होने का एक डेट रहता है। आपका बिल 10 तारीख को जनरेट हो सकता है और आपका लास्ट डेट पेमेंट करने का 21 या 22 या 25 तारीख तक का हो सकता है। बिल जनरेट होने के बाद आपको कम से ना कम 10 से 15 दिवस का टाइमिंग आपको बैंक दे देता है। इसके बाद <clears throat> जो पार्ट पेमेंट का बात आता है तो काफ़ी लोग बिल जनरेट होने से पहले कुछ 200, 400, 2000 पेमेंट कर देते हैं। उनके मन में एक चिंताएं रहती है कि अगर मैं पार्ट पेमेंट कर दिया तो मेरा लॉस जाएगा, मेरा सिबिल खराब होगा, मेरा पैसा माइनस नहीं होगा। तो पहले आप इसको समझिए। देखिए, अगर मान लो आपने चालीस हज़ार रुपये खर्च किया है और उस अमाउंट को आप वन टाइम पेमेंट करना चाहते हो, आप उसे पेमेंट को आप एमआई में कन्वर्ट नहीं किए हो, तो आपने मान लो चालीस हज़ार रुपया आज खर्च कर लिया, फॉर एग्जाम्पल आज खर्च किया, आपका बिल बनने वाला है 20 तारीख को, तो आप 20 तारीख के पहले पहले जितना पैसा आप पेमेंट करोगे सारा पैसा माइनस होके आपका जो है बिल जो आपका जनरेट होगा उसमें वो पैसा माइनस होके आपका बिल बन के आएगा। अगर आप जो है उस अमाउंट को <clears throat> पूरा पेमेंट कर देते हो, मान लो पार्ट पेमेंट 200, 400, 500 करके आपने पेमेंट किया, वो इकट्ठा होके उसे माइनस करके बैंक आपको बिल बना के देगा। अगर पूरा पेमेंट कर दिया तो आपका जो बिल आएगा बन के उसमें आउटस्टैंडिंग अमाउंट जीरो जीरो लग के आएगा, कोई उसमें एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं रहेगा। अगर आपने एमआई में कन्वर्ट किया है या आपने कोई एमआई में प्रोडक्ट लिया है तो उसमें आपको वो जो है एमआई में कन्वर्ट होके आएगा। तो <clears throat> बिल बनने के पहले पहले आप पेमेंट कर सकते हो, इसमें कोई शिकायत नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपका सिबिल भी मेंटेनेंस रहेगा ना, सिबिल में कोई भी आपका ऐसा कोई निगेटिव असर जाएगा। अगर आप जो है बिल बनने के बाद पेमेंट करते हो तो भी कोई आपको दिक्कत नहीं है। ओनली जो ड्यू डेट आपका लास्ट ड्यू डेट है वो आपका पार नहीं होना चाहिए।
कहने का मतलब है कि मान लो आपका लास्ट डेट एक तारीख है पेमेंट करने का, तो आपको किसी भी हाल में <clears throat> एक तारीख के पहले पहले पेमेंट करना है। एक तारीख के बाद अगर आप पेमेंट करते हो, अगर मान लो भविष्य में आप एक बार गलती करते हो तो बैंक उतना उस पर नहीं असर नेगेटिव डालेगा, बट अगर आप बार बार करते हो तो आपके सिबिल में इफेक्ट पड़ सकता है। तो आप इस चीज़ को समझ लीजिएगा, जो बिल पेमेंट है आप उसे बिल जनरेट होने के पहले भी कर सकते हो। सौ रुपये जमा करोगे तो सौ रुपये माइनस होगा, एक रुपये जमा करोगे वो भी माइनस होगा। आप जितने पैसे एक्स्ट्रा पेमेंट करेंगे वो आपका माइनस होगा। अब यहाँ पे <clears throat> अगर आप पेमेंट जो है अपना Credit Card का एक्स्ट्रा कर, मान लो आपका बिल तीस हज़ार का बना है, आपने चालीस हज़ार कर दिया, तो वो जो बाकी का अमाउंट है वो अमाउंट आपका नेक्स्ट बिल में बैंक उसे एडजस्ट कर देगा। अब ऐसा नहीं है कि आप शॉपिंग करने के लिए आपकी लिमिट तीस हज़ार है और आप उसमें एक लाख रुपए डाल के शॉपिंग कर लो, तो इस बिहाफ पे आपको ओवर लिमिट चार्ज लग सकता है, बैंक लगा सकता है पाँच सौ नब्बे रुपये प्लस जीएसटी, ये आपको फिक्स है, लगना ही लगना है। लग बाई चांस ना लगाए, वैसे तो बैंक लगाता ही है, रूल बैंक का है, तो आप ओवर लिमिट को ड्रॉप नहीं कर सकते हो। तो इस तरीके से आप बिल पेमेंट कर सकते हो। मैं बिल पेमेंट हमेशा जो है, जैसे कि मान लो मेरा बिल अगर जनरेट हो गया, कुछ एमआई, अगर आपका एमआई है तो एमआई वाला जो सिस्टम है आप बिल बनने के बाद ही करें। अगर आप एमआई में कन्वर्ट नहीं किए हैं तो बिल बनने के पहले कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप बिल बनने के पहले भी कर सकते हैं एमआई वाला प्रोसेस। तो मैं जो है हमेशा बिल बनने के दो दिन बाद पेमेंट कर देता हूं, चाहे कुछ भी हो जाए मैं पेमेंट करना ही करना है। तो इसलिए मैं करता हूं क्योंकि कभी-कभी पेमेंट करो, पेमेंट फेल्ड हो गया और पेमेंट रिफंड आने में टाइम लग गया, तो फिर पैसे का बंदोबस्त करने में टाइम लग गया, इसलिए पहले से आप पेमेंट कर दोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो यही एक तरीका है, बाकी आप डरना मत, आप बिल बनने से पहले पेमेंट कर सकते हो। पार्ट पेमेंट 200, 400, 100 रुपये, 10 रुपये करो, कोई शिकायत नहीं है। ये बातें याद रखना। कभी भी बैंक आपसे एडवांस पैसे नहीं लेगा, बट अगर कभी भी आप कोई गलती किए हो, ओवरड्यू किए हो, तो उस पर चार्ज आपको देना पड़ेगा। तो आप शायद समझ चुके होंगे इस बिल जनरेट के सिस्टम को, और ये सभी बैंकों में सेम सिस्टम है, किसी में चेंजेस नहीं है। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।